दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे Ode_to_autumn को, जिसे लिखा था कीट्स ने, John Keats ने। अब हम लोग जानते हैं कि ओड का मतलब कीट्स इसमें ऑटम की तारीफें करेंगे, लेकिन एक सवाल हमारे दिमाग में आना चाहिए कि ऑटम क्यों? कहने का मतलब अधिकतर जो पोइट्स होते हैं वो स्प्रिंग के सीजन को ज़्यादा बेस्ट मानते हैं। मतलब बेस्ट मानने का मतलब हर सीजन बेस्ट है, लेकिन स्प्रिंग के सीजन की हर कोई पोइट तारीफ करता है। लेकिन यहां पर कीट्स ने ऑटम की तारीफ की है, तारीफ भी ऐसी वैसी नहीं, तीन स्टेंजा के अंदर बहुत ही जबरदस्त तारीफ की है। दोस्तों, ये पोएम आपको किसी भी स्कूल या कॉलेज के सिलेबस में मिल जाएगी, लेकिन यहां पर मैं झूठ नहीं बोलूंगा, ये पोएम इतनी सिंपल नहीं है जितनी हम लोग समझते हैं, क्योंकि यहां पर कीट्स ने इस पोएम को इस तरह से लिखा है, वोकेबलरी ऐसी यूज की है कि एक बार अगर हम पोएम को पढ़ेंगे, एक स्टेंजा को कंप्लीट करेंगे, दूसरे स्टेंजा की तरफ चलेंगे और वापस मुड़कर अगर हम पहले स्टेंजा की तरफ देखेंगे तो वर्ड्स को देख करके दिमाग एकदम घूम जाएगा कि पिछले स्टेंजा में हम लोगों ने पढ़ा क्या था। लेकिन फिर भी इस वीडियो को बहुत गौर से देखना दोस्तों। शुरू करते हैं आज की हमारी video, season of mist and mellow fruitfulness. दोस्तों, यहां पे ऑटम के सीजन की बात की जा रही है। ऑटम का जो सीजन है वो मिस्ट का सीजन है, सीजन ऑफ मिस्ट। मिस्ट का मतलब होता है दोस्तों कोहरा, धुंध। ऑटम का सीजन मिस्ट का सीजन है और मेलो फ्रूटफुलनेस का सीजन है। मेलो फ्रूटफुलनेस का मतलब पके हुए फलों का। मेलो का मतलब होता है पका हुआ होना और फ्रूटफुलनेस का मतलब फल। आगे लिखते हैं close bosom friend of maturing sun. ये ऑटम का सीजन मैच्योरिंग सन का बॉसम फ्रेंड है। यहां पे दोस्तों बॉसम फ्रेंड का मतलब है बेस्ट फ्रेंड। दोस्तों यहां पे सन को, सूरज को मैच्योरिंग क्यों बोला है? मैच्योरिंग इसलिए बोला है क्योंकि ये फुली ग्रो हो चुका है, ये सूरज जो है पूरी तरह से ग्रो हो चुका है, इसलिए इसको मैच्योरिंग बोला है। Conspiring with him how to load and bless with fruit and vines that round the thatch eave run. तो दोस्तों यहां पे इन दो लाइनों का मतलब यह है, सबसे पहले ऊपर की ये छोटी सी लाइन का मतलब समझते हैं। कंस्पायरिंग विथ हिम का मतलब यह है कि ऑटम का सीजन और मैच्योरिंग सन, ये दोनों आपस में बेस्ट फ्रेंड हैं, तो ये दोनों मिलकर के कंस्पायर करते हैं। कंस्पायर का मतलब होता है दोस्तों साजिश रचना। तो ये दोनों आपस में मिलकर के साजिश करते हैं कि किस तरह से बेलों को फ्रूट से लोड कर दें। बेल का मतलब तो दोस्तों समझते होंगे जो दीवार से चिपकती हुई जाती है, तो ऐसी बेलों को ये फ्रूट से लोड कर दें और ये बेलें जो हैं छज्जों से होती हुई गोल गोल जा रही हैं। दोस्तों यहां पे थ्रेचीव्स का मतलब है छज्जे। तो I hope दोस्तों यहां पे चार लाइनें क्लियर है। एक बार वापस देख लेते हैं कि ऑटम का सीजन मिस्ट का सीजन है, धुंध का सीजन है और मेलो फ्रूटफुलनेस पके हुए फलों का सीजन है और क्लोज बॉसम फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है of maturing sun. Maturing sun मतलब पूरे ग्रो हो चुके सन का, जो आपस में दोनों जने कंस्पायर करते हैं, साजिश रचते हैं कि किस तरह से बेलों को फ्रूट से भर दें, वो बेलें जो छज्जों से गोल गोल होती हुई जाती हैं। To bend with apples the mossed cottage tree. दोस्तों यहाँ पे मोस्ड का मतलब है काई, काई जो हरी हरी लग जाती है पेड़ों पे, तो यहाँ पे मोस्ड कॉटेज ट्रीज की बात हुई है। काई लगे हुए कॉटेज ट्रीज जो एप्पल के वजन से बैंड हो जाते हैं। मतलब इस सीजन में जो मोस्ट कॉटेज ट्रीज हैं, काई लगे हुए पेड़ एप्पल्स के, वो एप्पल्स के वजन से नीचे की तरफ झुक जाते हैं, बेंड हो जाते हैं। And fill all fruit with ripeness to the core. और ये सीजन सारे फ्रूट्स को अंदर तक, अंदर तक यानी कोर तक, कोर का मतलब होता है दोस्तों सबसे अंदरूनी हिस्सा, वहाँ तक पका देता है। फ्रूट्स को अच्छे से पका देता है कोर तक ये सीजन। राइपनेस का मतलब यहाँ पे दोस्तों होता है पकना या फिर पकाना। टू स्वेल द गोर्ड, दोस्तों यहाँ पे गोर्ड का मतलब है कद्दू और स्वेल का मतलब है फुला देना, तो ये सीजन कद्दू को फुला देता है। And plump the hazel shells with a sweet kernel. और ये सीजन हैजल को, हैजल एक टाइप का फ्रूट होता है दोस्तों ऐसा, तो हैजल को शेल्स तक यानी कि छिलकों तक फुला देता है। विद अ स्वीट कर्नल यानी उनके अंदर स्वीट कर्नल यानी कि गिरी भर देता है। दोस्तों यहाँ पे कर्नल का मतलब गिरी होता है, किसी भी फ्रूट के अंदर की जो गिरी होती है उसकी बात की जा रही है। तो ये सीजन उन फ्रूट्स के अंदर गिरी को भर देता है, स्वीट गिरी को, और उनको शेल्स तक फुला देता है, उनके छिलकों तक फुला देता है। टू सेट बडिंग मोर, दोस्तों यहाँ पे ये बडिंग का मतलब है कलियाँ, तो ये कलियाँ खिलने का मौसम है। टू सेट का मतलब है to prepare, to set budding more and still more, तो ये कलियाँ खिलने का मौसम है। Later flowers for the bees, उसके बाद में जो फूल खिलते हैं लेटर फ्लावर्स, जो बीज को, बीज का मतलब हम सब समझते हैं दोस्तों, मधुमक्खियों को इनवाइट करते हैं वो फूल, बाद में खिलने वाले जो फूल होते हैं, later flowers for the bees, बाद में खिलने वाले फ्लावर्स मधुमक्खियों को इनवाइट करते हैं कि आएँ और फूलों में से रस निकालें। Until they think warm days will never cease, जब तक वो मधुमक्खियाँ सोचती हैं, मतलब वो मधुमक्खियाँ सोचती हैं कि ये जो वार्म डेज हैं, गर्म दिन हैं, वो कभी खत्म नहीं होंगे। सीज का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पे रुकना, तो ये गर्म दिन कभी नहीं रुकेंगे, वो मधुमक्खियाँ ये सोचती हैं। For summer has over brimmed their clammy cells, दोस्तों यहाँ पे क्लैमी का मतलब होता है स्टिकी यानी कि चिपचिपा, और सेल्स का मतलब यहाँ पे मधुमक्खी के छत्तों की बात हुई है कि वो मधुमक्खी के छत्ते इस मौसम में चिपचिपे शहद से भर जाते हैं उन मधुमक्खी के छत्तों के किनारे। ओवर ब्रिम्ड का मतलब दोस्तों यहाँ पे है किनारों तक भरे रहना, शहद का किनारों तक भरे रहना। तो दोस्तों I hope ये स्टेंजा यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग नेक्स्ट स्टेंजा की तरफ चलते हैं। अब दोस्तों इस स्टेंजा को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इस स्टेंजा में कीट्स ने ऑटम को एक वुमेन से कंपेयर किया है, कंप्लीटली वुमेन से कंपेयर किया है। आप ये जरूर सोचोगे कि ये ऑटम सीजन की बात हो रही है या फिर किसी वुमेन की, वो सब हम पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो शुरू करते हैं। Who hath not seen thee oft amid thy store. Keats यहां पे बोलते हैं कि किसने तुम्हें नहीं देखा। Who hath not seen thee oft amid thy store, अक्सर तुम्हारे स्टोर के बीच में बैठे हुए। मतलब ऑटम को एक वुमेन की तरह बता रहा है, एक वुमेन जो अपने स्टोर के बीच में बैठी हुई है। दोस्तों यहाँ पे स्टोर का मतलब है स्टोर रूम्स ऑफ ग्रेन, अनाज के भंडार। तो किसने तुम्हें अपने स्टोर्स के बीच में, अमिड का मतलब बीच में बैठे हुए नहीं देखा। Sometimes whoever seeks abroad may find thee sitting careless on a garnery floor. मतलब कभी कभार जब कोई बाहर जा रहा होता है, अब्रॉड जा रहा होता है, समटाइम्स हुएवर सीक्स अब्रॉड, तो वो तुम्हें देख सकता है कि तुम कैसे केयरलेसली अनाज के बीच जमीन पर बैठी हुई हो। Thy hair soft lifted by the winnowing wind. तो जब तुम ये सब काम करती हो तो अनाज जब नीचे गिरता है तो एक हल्की सी हवा आती है उस अनाज के गिरने से, वो तुम्हारे बालों को सॉफ्टली हवा में ऊपर की तरफ उड़ाती है वो हवा। दोस्तों यहाँ पे विनोइंग विंड का मतलब है अनाज के गिरने से या फिर कुछ फटकारने से जो हवा आती है हल्की सी, उसको बोला जाता है विनोइंग विंड। और on half reaped furrow sound asleep. दोस्तों यहाँ पे फरो का मतलब है जब हम खेत से हल को जोतते हैं तो एक लाइन सी बन जाती है, उसको बोला जाता है फरो। और यहाँ पे हाफ रिप्ड का मतलब है फसल आधी कटी हुई थी और वो वुमेन जो है वो साउंड स्लीप ले रही थी उस फेरो में, उस हाफ रिप्ड फेरो में साउंड स्लीप ले रही थी। Drowsed with the fume of poppies, तो उसको यहाँ पे ड्राउज्ड फील हो रहा है। ड्राउज्ड का मतलब दोस्तों होता है झपकियां लेना। फ्यूम ऑफ पॉपीज, पॉपीज की जो फ्यूम मतलब सुगंध आ रही है, उससे वो उसको नशा हो रहा है और वो झपकियां ले रही है नींद की। दोस्तों यहाँ पे पॉपी एक नशे का सा प्लांट होता है, एक पौधा होता है जो नशा करने के लिए उगाया जाता है। वाइल द हुक, और तब तुम्हारा हुक जिससे तुम अनाज काट रही हो, spares the next swath of all its twined flowers. दोस्तों यहाँ पे स्पेयर्स का मतलब है छोड़ देना, the next स्वैथ का मतलब है अगली लाइन को, अगली अनाज की लाइन को जो कि ट्वाइनेड है, लिपटी हुई है फ्लावर्स से। तो तुम्हारा हुक अगली अनाज की लाइन को छोड़ देता है जो अनाज फूलों से लिपटा हुआ है। And sometimes like a gleaner thou dost steady thy laden head across a brook और तुमने जो अनाज काट लिया है, उसको तुमने अपने सर पे लाद लिया है, लेकिन थोड़ा जो अनाज रह गया है, उसको तुम उठा रही हो, बीन रही हो। क्लीनर का मतलब होता है बीनना। और वो अनाज तुमने अपने सर पे लाद रखा है और अपना तुम बैलेंस बना रही हो। ये स्टडी का मतलब होता है दोस्तों बैलेंस बनाना। अक्रॉस the Brook का मतलब उस ब्रूक को पार करते हुए। ब्रूक का मतलब दोस्तों यहाँ पे अ स्मॉल रिवर मतलब एक छोटी सी नदी नदी नहीं कह सकते उसको, हम कह सकते हैं खेतों के अंदर जो नाले बने रहते हैं उसको पार करते हुए। और बाय अ साइडर प्रेस, और तुम एप्पल से जूस निकालने वाली मशीन जो होती है उसको बोलते हैं साइडर प्रेस, उसके पास बैठ जाती हो विथ पेशेंट लुक, और उसके पास बैठ करके तुम उसको बहुत ही पेशेंस के साथ में देखती हो। Thou watchest the last oozing hours by hours. Thou watchest का मतलब है दोस्तों तुम उसको देखती हो। किसको देखती हो? The last oozing, मतलब जो ड्रॉप निकलती है ना, वो एप्पल से जब जूस निकलता है तो उसकी जो बूंदें टपकती है उसको बड़े पेशेंस के साथ में तुम देखती हो आवर्स बाय आवर्स, घंटों तक। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टैंजा के अंदर John Keats स्प्रिंग के सॉन्ग की बात करता है कि स्प्रिंग के सॉन्ग कहाँ हैं, where are the songs of spring, hi where are they, कि कहाँ हैं। थिंक नॉट ऑफ देम, उनके बारे में मत सोचो। Thou has thy music too, क्योंकि तुम्हारे पास अपना खुद का म्यूजिक है। ऑटम को कह रहा है कि तुम्हारे पास अपना खुद का म्यूजिक है। हर कोई बोलता है कि स्प्रिंग का सीजन अच्छा होता है, लेकिन कीट्स यहां पर ऑटम की अच्छाइयां बता रहे हैं। While barred clouds bloom the soft dying day. दोस्तों यहां पे सॉफ्ट डाइंग डे का मतलब जब दिन खत्म होता है, जब डे एंड होता है, जब दिन ढलता है, तो, तो क्लाउड्स बीच में आते हैं। बार्ड का मतलब बीच में आना, क्लाउड्स ब्लूम और चमकते हैं। ब्लूम का मतलब है यहां पे चमकना, सूरज की रोशनी से, सूरज की रोशनी से वो क्लाउड्स चमकते हैं। And touch the stubble plains of rosy hue, और वो सूरज की रोशनी टच करती है स्टबल प्लेन्स को। यहां पे दोस्तों स्टबल प्लेन्स का मतलब है वो डंठल, जब फसल काटने के बाद डंठल जो बच जाते हैं उन पर वो रोशनी पड़ती है सूरज की, और रोजी ह्यू मतलब एकदम रोजी कलर छोड़ देती है वो रोशनी। Then in the wailful choir the small nuts mourn among the river shallows. दोस्तों इस लाइन का मतलब ये है, और तब दुखी आवाज में नट्स नाम का एक छोटा इंसेक्ट होता है, एक मच्छर होता है, वो गाता है या फिर कह लो रोता है रिवर शैलोज के ऊपर, रिवर में से निकलने वाले विलो ट्रीज के ऊपर। रिवर में से मतलब नदी के अंदर से जो पेड़ निकलते हैं उनके ऊपर वो मच्छर, वो इंसेक्ट गाता है। Borne aloft or sinking as a light wind lives or dies. और वो छोटे से मच्छर की आवाज जो है वो ऐसे ऊपर नीचे हो रही है जैसे विंड जो है, लाइट विंड, वो ब्लो हो रही हो, लिव्स एंड डाइज, ऊपर नीचे हो रही है। And full grown lambs loud bleat from hilly bourne. दोस्तों यहाँ पे लैम्प्स का मतलब जो बकरी के जो बच्चे होते हैं, मेमने बोलते हैं उनको, तो फुल ग्राउंड मेमने लैम्प्स वो लाउडली ब्लीड करते हैं, यानी कि मिमिहाते हैं। ये ब्लीड करने का मतलब जो बकरी के बच्चे मिमियाते हैं ना, तो उसको बोलते हैं bleat. From the hilly bourne मतलब हिल के ऊपर जो नदी बहती है वहां से, मतलब पहाड़ी के ऊपर से वो मिमियाते हैं। Hedge cricket sing, hedge cricket का मतलब एक ऐसा इंसेक्ट जो बाड़े में रहता है, मतलब ऐसा कीड़ा जो बाड़े में रहता है वो गाता है। तो हेज क्रिकेट मतलब ऐसा कीड़ा जो बाड़े में रहता है वो गाता है, sing. And now with the treble soft the red breast whistles from a garden croft. दोस्तों यहां पे इस लाइन का मतलब यह है कि रेड ब्रेस्ट, रेड ब्रेस्ट एक टाइप का पक्षी होता है। रेड ब्रेस्ट बर्ड विसल्स का मतलब सीटी बजाता है, गाता है। From the garden farm, garden croft का मतलब है garden farm. And gathering swallows twitter in the sky. दोस्तों यहाँ पे स्वेलो एक टाइप का बर्ड होता है, रेड ब्रेस्ट की तरह ही एक टाइप का बर्ड होता है। तो बहुत सारे स्वेलोज इकट्ठे होकर के ट्विटर करते हैं, चहचहाते हैं स्काई में, आसमान में। तो दोस्तों I hope आपको ये पोएम समझ में आई होगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।